दोस्तो एक नया नोटिफिकेशन आया है जहां पे आप लोग देखोगे University College of Medical Sciences यह जो University है पॉरिटिकुलर्ली यह किस के अंतर गताती यूणिवर्सटी आफ डेली के अंतर गताती है Central Government Job होगी आपको State Government से कुछ लेना देना नहीं है तो यहां पे जो Total Post है वो है 29 जहां पे UR की 9 है SC की 4 है, ST की 2 है, OBC की 8, EWS की 3 है PWBD की 3 है तो यहां पे आपका यह Total Vacancies है अब यह जो Recruitment है आपको एक Web Link जो यह Notification है इसके अंतरकत यह Web Link मिलेगा, इसमें आपको जाना है और यहां पर आप इस Form को भर पाएंगे यह जो आपका जितना भी Post है, यह Categories है, आपका SC, ST, OBC, EWS है यह आपका जो Document है, यह कैसा होना चाहिए, यह होना चाहिए आपका किस चीज का Central Government format पर बना होना चाहिए, और जो यहां पर बता रहे हैं कि और भी जानकारी के लिए आपको यहां पर करतेंगे, मतलब यह चीज़े हैं, अब यहां पर देखो, Post क्या है, जूनियर एसिस्टेंट, पर लेवल क्या है, दो, तो आप यह मान के चलो कि भाई, आपकी जो पहल पास यहां पर आपसे मांगा गया है, टाइपिंग आपको आनी चाहिए, 35 वर्ट पर मिनट इंग्लिश में, या 30 वर्ट पर मिनट हिंदी में, आप अगर कर पा रहे हो, तो आप eligible हो, इसका कोई certificate देनी की ज़रूरत नहीं है, यह जो आपका link है, नोटिफिकेशन पर यहां आनलाइन पेमेंट आपसे ले जाएगी, आपके examination की, ओके, reservation यहां पर यह बता रहे हैं कि SC, ST, EWS, OBC का जो है यहां पर, वो applicable होगा, UGC Center Government Norms पर होगा, वो चीज़ें, यह आपको यहां पर ध्यान देनी है, अब यहां पर यह जो पीडलोटिक एंडिट है, उनका 40% disability होना ज़रूरी है, ओके, OBC का है, यहां पर certificate आपको अपलोड गरना पड़ेगा, जो एक competent authority से आपने बनाया होगा, और वो current financial year का होना चाहिए, यहां पर यह लोग बता रहे है, current financial year का होना चाहिए, और अगर आप कोई post EWS से भर रहे हो, तो यहां पर यह लोग बोल रहे हैं कि परिटिकुलर्ली वो भी कैसा होना चाहिए, यह आपका है, current financial year का होना चाहिए, जो अभी चल रहा है न, 2024 इसका बनावा होना चाहिए, यहां पर यह सिंपली कह रहे हैं, ओके, CST, OBC का जो relaxation मिलता है, वो आप यहां पर देख लो, बागी यहां पर यह आपके लिए important चीज होगा, वो डेली में ही होना चाहिए, अब यहां पर देखो, जब आप यह form भरोगे, तो यह form भरने से पहले आपको यह चीज रेडी करनी है, self-attested का मतलब होता है, कोई document जो है आपके पास है, यानि कि उसकी photocopy बोल रहा हूँ है, original पर sign मत कर देना, photocopy पर आप अपना ज जो certificate है, birth certificate है, अगर आपकी पास वो लगा देना, 10th का passing certificate है, वो लगा देना, mark sheet, essential qualification, senior secondary का, यह आपको लगाना बहुत जरूरी है, 10th और 12th का, 10th और 12th का mark sheet और उसका passing certificate आपको लगाना पड़ेगा, self-attest करके उसकी photocopy, तमझ में आ गया, उसकी photocopy आपको लगानी पड़ जाइए, degree अगर आपने करी है, तो कर देना, CSTOBC का कोई document है, तो कर देना, नहीं है, तो यह नहीं करोगे, PWBT certificate है, तो कर देना, नहीं है, तो मत करना, अगर आपके ही सरकाय नावकरी में काम करते हो, तो वहां का NOC अभी चाहिए, experience कहीं काम करते हो, तो डाल देना, नहीं तो रहन देना, कोई और certificate जो जरूरी है, वो भी आप यहाप डाल सकते हो, अदरवाइस कोई जरूरत नहीं है, यह सब करने की, simple आपको यह डालना है, यह डालना है, और यह अगर है, तो डाल देना, अदरवाइस मत डालना, बस आपके लिए दो काफी है, 10th का certificate, या फिर से फरक नहीं बढ़ता है, जैसा यहाँ पर बता रहे हैं, तो मिसला कोई यहाँ पर इसनोंने दिया नहीं, अब देखते हैं, हम लोग यहाँ पर examination कैसा होगा, जब हम यहाँ पर बात करते हैं, direct recruitment की, junior assistant की, तो यहाँ पर आप देखो exam pattern, paper 1, paper 2, maybe यह same day होगा, होना चाहिए सेम डे, otherwise नहीं तो यह बात में कराने के कोई चक्कर नहीं बैठता है, ठीक है, अब यहाँ पर आप देखो MCQs होगा, आपका 3 घंटे का paper है, 200 questions होगे, okay, paper 2 है, आपका SN comprehension, जो कि आपका descriptive होगा, 1.5 घंटे का होगा, 100 marks का होगा, आपके 300 marks का paper होगा, okay, 4.5 घंटे का paper ही देते रहोगे, okay, जो आपका test होगा paper, यह MCQ वाला, इसमें 50 general awareness के, 50 reasoning के, 50 maths के, और 50 language, आपके English और हिंदी, दोनों आएगी, मतलब दोनों नहीं आएगी, आप दोनों में से एक कर सकते हो, select, okay, language या फिर हिंदी होगी, यह आपको चूज करना होगा, वहाँ पर आपको paper उसी प्रकार से दिया जाएगा, okay, तो यह होगे हैं पर आपका 50 सेम CPU SI वाला pattern है, 3 घंटा बहुत जादा time दे दिया हैं लोगों ने आपर, okay, तो basically आप इसे आराम से कर भी पाऊगे, okay, तो एक कोश अगर यह आपका 100 marks का होने वाला है, maybe यहाँ पर जो S से होगा, 40 marks का होगा, 20 marks का यहाँ पर क्या होगा, comprehension या 30 marks का होगा, और 20, 30 marks का यहाँ पर आपका, ठीक हैं, मतला 40 या 50 marks के 2 S से हो सकते हैं आपके आपके पास, यह फिर यह 30 marks का हो सकता है, और 30 marks का यहाँ पर letter writing हो सकता है यहां पे ध्यान देना है कि यह थीन आपके लिए हो सकते हैं यह आपको ले के चलना पड़ेगा और यह आपका फेपर इसी के बादल देगा जश्ट या फिर यह कुछ में टाम के बाद होगा पर और इसे कुछ नहीं कि पता है जोग्राफी एचसी वाला है रिजनेंग वैबिलेटी में भी है सिमिलारेटीज डिफरेंसे स्पेस विजुलाइज़ाइशन ओके वरबल नौन और आपको दोनों पढ़नी पड़ीगी मैधेमेटिक्स में स्रिफ अर्थमेटिक करना है टिग्नो नहीं है इसमें एडवांस मै पर नहीं जाना है इंग्लिश और हिंदी में आपको वही हिंदी लेंग्वेज लेते हो तो उसकी ग्रामर सेंटेंस स्ट्रक्चर सिनॉनियम एंटर्यूम यह आपको पता होने चाहिए पेपर टू में टेस्ट इसमेंट फोर टेस्टिंग अप्लिकेविलिटी एंड आपको थीकलिए लेवल्ड वोके जो उसकी तो कोहिए फ्लीफाय और रहले है' पेपर कोलुफाय करेंस्किष और डाठी्अीु आप आपको 200 में से कितना 45 परसंट मार्क्स लेके आने पड़ेंगे तो यह चीज आपको कितना हो गया भाई करना है फिर आपका skill test होगा और skill test करने के बाद आपकी एक merit आएगी जिस merit में पेपर 1 और पेपर 2 के हिसाब से बच्चों का selection यहाँ पर किया जाएगा on the basis of paper 1 and paper 2 selection will be done okay so there will be a paper of 300 marks okay and there are vacancies like 29 vacancies were there and what will you do next what will you do next test तो क्या होगा ठीक है इसका mock test मैं कोसिस करूंगा बनाने की और इसका mock test थोड़े टाइम के बाद या फिर अभी शाम तक मैं जब यह वीडियो बना रहा हूं तो आपको इस वीडियो के description पर मिल जाएगा इसका free mock test होगा वो okay paid वाला बाद में आएगा free वाला mock test आपको इसके नीचे मिल जाएगा वहाँ पर जाकर आप attempt करो देखो और अपने हिसाब से अपने marks करो और उसके बाद तयारी करते हो okay paper 2 की तयारी मैं करवा दूँगा ऐसा कोई दिक्कत नहीं उसमें paper 2 भी ज्यादा हाड है नहीं okay paper 2 भी हो जाएगा अगर आप लोग त्यारी करते हो अच्छे से तो that will be easy for you okay और बस यही है सब और कोई question होगा तो मुझे comment कर देना so that I will answer that question okay if I will get the time okay then bye bye